नमस्कार, आप The Lallantop पर हैं। मेरा नाम नीरज है, मेरे साथ विनय हैं। हम साल 2019 में हैं। साल 2019 इस देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण साल है। महत्वपूर्ण साल इसीलिए क्योंकि इसी साल अप्रैल मई के आसपास इस देश का सबसे बड़ा चुनाव होना है। सबसे बड़ा चुनाव यानी इस देश की अगली सरकार को चुनने के लिए जो चुनाव होगा वो इसी साल होगा। इस वक्त देश की सरकार बीजेपी चला रही है narendra modi की अगुवाई में। शुक्रवार को बीजेपी की दिल्ली में राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक शुरू हुई। उस राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक से ठीक पहले एक बड़ी खबर आती है। वो बड़ी खबर ये कि बीजेपी अभी अभी तीन राज्यों में जहां सरकार चला रही थी, राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, वहां के जो उस दौर के मुख्यमंत्री थे उन तीनों मुख्यमंत्रियों को केंद्र में बुलाना चाहती है, केंद्रीय संगठन में लाना चाहती है। Shivraj Singh Chouhan, Raman Singh और Vasundhara Raje तीनों को राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बना दिया गया है और खबर है कि इन तीनों को लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए कहा जाएगा। तो लोकसभा चुनाव नज़दीक है,
चालू रखिए।
तीन बड़े चेहरे हैं और बीजेपी जो कि सरकार चला रही पार्टी है उसके जुड़े हुए चेहरे हैं, तो जाहिर है कि यह बड़ी खबर है। इस खबर के विश्लेषण के लिए विनय हमारे साथ है। विनय, Raman Singh, Shivraj Singh Chouhan और Vasundhara Raje. सबसे दिलचस्प नाम आता है Shivraj Singh Chouhan का। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री तीन बार रहे, चुनाव हारे बहुत छोटे मार्जिन से, लेकिन हारने के बावजूद बहुत सक्रिय थे, जगह जगह जा रहे थे, लोगों से मिल रहे थे, कहीं मोटरसाइकिल में बैठ करके लोगों से मिल रहे थे, मतलब बच्चों के बीच में दिख रहे थे, युवाओं के बीच में दिख रहे थे, अति सक्रिय लग रहे थे। लोग कह रहे थे कि ऐसा लग ही नहीं रहा है कि शिवराज सिंह चुनाव हारे हैं, और लोग ये भी कह रहे थे कि ऐसा लग ही नहीं रहा कि कमलनाथ वहाँ के मुख्यमंत्री बने हैं, तो मतलब वहाँ की राजनीति फिर से, मतलब पॉपुलर राजनीति कम से कम कहें तो वो Shivraj Singh Chouhan के इर्द गिर्द घूमने लगी थी। तो बात होने लगी थी कि Shivraj Singh Chouhan, और वो भी कह रहे थे कि इस माटी को मैं छोड़ के नहीं जाने वाला हूँ। लेकिन उसी बीच ये बीजेपी का फैसला आता है कि उनको वापस लेकर के आते हैं केंद्र में, उपाध्यक्ष बनाते हैं, और ख़बर है कि कहते हैं कि विदिशा से, जहां से सुषमा स्वराज अभी तक चुनाव लड़ रही थी, वहां से वो लोकसभा का चुनाव लड़ सकते हैं। तो मैं आपसे जानना चाहता हूं कि Shivraj Singh Chouhan को क्यों मध्य प्रदेश से केंद्र में लाने ले आ रही है बीजेपी?
बीजेपी, देखिए होता यह है कि राजनीति जो है वो एक एक नियम नहीं है, बहुत सारी चीज़ें बहुत सारे डायमेंशन में एक साथ चल रही होती हैं।
जी।
Shivraj Singh Chouhan जब चुनाव हारे थे तो उसके बाद में उनको ये पता लग गया था कि अब दरअसल उनकी स्थिति जो है पिछले 15 साल में पहली बार कमज़ोर होना शुरू हुई है।
हम्म हम्म
तो अब उनके ऊपर सीधे हमले जो हैं पार्टी के भीतर से भी पार्टी के बाहर से भी बढ़ना शुरू हो जाएंगे।
हम्म हम्म
तो चुनाव के बाद की जो अति सक्रियता आपको दिख रही थी वो दरअसल अपनी स्थिति को मजबूत करने की स्थिति।
मजबूत करने के लिए। जी जी जी।
और इसी बीच में हमने ये देखा कि वहाँ के संगठन में एक बड़ा बदलाव हुआ। विनय सहस्त्रबुद्धे जो कि आरएसएस के मजबूत काडर हैं, कद्दावर नेता माने जाते हैं, आरएसएस के कोटे से बीजेपी में आते हैं वो, और राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भी, वो प्रभारी हुआ करते थे मध्य प्रदेश के, उन्हें सबसे पहले दिल्ली बुला लिया गया और उनकी जगह पे धर्मेंद्र प्रधान को ये जिम्मेदारी सौंपी गई कि 2019 का जो लोकसभा चुनाव है उसमें वो वहां के प्रभारी रहेंगे।
राज्यसभा सांसद भी हैं। हाँ। अच्छा। मध्य प्रदेश के।
हाँ, तो उस समय ये बात आई थी कि मध्य प्रदेश में संगठन के भीतर सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। Shivraj Singh Chouhan और विनय सहस्त्रबुद्धे के बीच में तलवारें खींची हुई थी, इसी वजह से सबसे पहले विनय सहस्त्रबुद्धे को दिल्ली बुलाया गया।
जी।
और ये तरीका था कि विनय सहस्त्रबुद्धे को जब दिल्ली बुलाया गया तो वो नजीर पेश करके शिवराज सिंह को भी जल्द ही दिल्ली बुला लिया जाएगा। इस बीच Shivraj Singh Chouhan ने एक यात्रा अनाउंस की थी, आपको याद हो तो, आभार यात्रा, जिनमें उन्होंने ये कहा था कि उन मध्य प्रदेश के 52 के 52 जिलों में जाएंगे, जो भी जनादेश उनको मिला है नैरो मार्जिन से वो भले ही हार गए हैं, लेकिन जनता को आभार बना देना, हाँ, उनका फर्ज बनता है।
जी। आभार यात्रा। जी, ज्ञापित करेंगे। जी।
जिस तरीके से उनको प्यार दिया जनता ने 15 साल के एंटी इनकम्बेंसी के बावजूद, तो उसके लिए वो जनता का शुक्राना अदा करेंगे।
जी।
तो इस वजह से उन्होंने ये तय किया था कि 52 के 52 जिले घूमेंगे। बीजेपी आला कमान के कान यहाँ से खड़े हो गए कि जो हारा हुआ सिपाही है, जो डिफीटेड जनरल है, वो दरअसल अपने किले की बख्तरबंदी वापस से, उसकी मोर्चेबंदी वापस से शुरू कर रहा है, ताकि वो बीजेपी आला कमान के साथ में जो एक लंबी टसल की हिस्ट्री है Shivraj Singh Chouhan की, उस बीच में वो अपने इस किले को बचाए रख सके और मध्य प्रदेश उनको छोड़ के जाना ना पड़े, चाहे उनको 2018 के जो विधानसभा चुनाव हैं उनमें हार का सामना करना पड़ा हो।
और मजबूत कर सके।
और आला कमान ये बात तेजी से भांप गया, तो उन्होंने इस यात्रा को, जो आभार यात्रा थी, उसको ठंडे बस्ते में डलवाया, पहला काम। दूसरा काम यह था कि मध्य प्रदेश में जो नेता प्रतिपक्ष चुना जाना था, Shivraj Singh Chouhan चाह रहे थे कि उन्हें बना दिया जाए। अगर
क्योंकि वो विधायक तो हैं, जीते, खुद तो जीते हैं।
खुद विधायक हैं, जीते हैं बुधनी से, और दूसरी चीज ये थी कि अगर वो नेता प्रतिपक्ष बना दिए जाते तो इस तरीके से वो वहां पे जो मध्य प्रदेश में बीजेपी है उनके उसके भी एक तरीके से सदर हो जाते हैं। हालांकि पार्टी अध्यक्ष का भी पद होता है, लेकिन उसके बावजूद इनको शिवराज सिंह को वो एडवांटेज मिल जाता, उनकी पोजीशन जो उसमें और सीमेंट लग जाती।
जी।
तो आला कमान ने वो नहीं किया। तो फिर ये कहा गया कि शिवराज सिंह को इसलिए नहीं बनाया जा रहा है कि सवर्ण वोटों के नुकसान की वजह से मध्य प्रदेश में बीजेपी को हार का सामना करना पड़ा। तो आला कमान ने यह कहा कि हम इस बार जो नेता प्रतिपक्ष है वो किसी ब्राह्मण को बनाने जा रहे हैं।
बनाएंगे।
तो
शिवराज सिंह खुद ओबीसी हैं।
शिवराज सिंह ओबीसी हैं। तो ऐसे में तीन बड़े नाम उस समय रेस में चल रहे थे, नरोत्तम मिश्र हैं उसमें, राजेंद्र शुक्ल हैं और तीसरे गोपाल भार्गव।
जी।
नरोत्तम मिश्र और राजेंद्र जो शुक्ल हैं वो दोनों के दोनों शिवराज सिंह के खेमे के हैं, उनके करीबी माने जाते हैं।
अच्छा। जी।
तो जब शिवराज सिंह ने अपना दावा छोड़ा लीडर ऑफ ओपोजिशन के पोस्ट से, तो उन्होंने नरोत्तम मिश्र और राजेंद्र शुक्ल का नाम आगे बढ़ाना शुरू किया।
तो बेचारे
इधर जो गोपाल भार्गव हैं वो संघ के खेमे के आदमी हैं, अनडायरेक्टली विनय सहस्त्रबुद्धे जिस खेमे से आते हैं उसी खेमे के आदमी थे, और वहां से उनको जो है आला कमान ने गोपाल भार्गव को ये पुश किया और उनको बना दिया गया अभी लीडर ऑफ ऑपोजिशन।
पुश किया नेता प्रतिपक्ष।
और ये सारा मामला सुलझाने के लिए राजनाथ सिंह को भेजा गया था दिल्ली से भोपाल, और उस मीटिंग में यह तय किया गया।
अच्छा।
और अक्सर कहा जाता है कि सर्वसम्मति से बनाया गया, सर्वसम्मतियाँ नहीं होती हैं दरअसल, पार्टी के भीतर जो बड़ा बढ़ होती है वो कभी भी सतह पे नहीं आती। वो हम लोग इसी तरीके से या ऑफ the record जैसे हमको कोई नेता ब्रीफ करते हैं या पार्टी कार्यकर्ता ब्रीफ करते हैं तो हमको पता लगता रहता है। दूसरी चीज़ ये है कि Shivraj Singh Chouhan narendra modi के लिए अगर बीजेपी के भीतर अभी कोई narendra modi का विकल्प बन सकता है तो कुव्वत जो है Shivraj Singh Chouhan के भीतर है, क्योंकि एक तो वो ओबीसी समुदाय से आते हैं, फिर वो 3 लगातार जीते उन्होंने दर्ज की, इस बार भी हारे हैं तो बहुत नैरो मार्जिन से हारे हैं।
Shivraj Singh Chouhan है।
लोग बोल रहे हैं कि ज़्यादा दिन इससे कांग्रेस की सरकार जो कि खुद भी पूर्ण बहुमत में नहीं है तो वो भी संकट में ही चल रही है एक तरीके से, किसी भी समय वहाँ पे तख्ता पलट भी
मौका देख के चौका लगाने की स्थिति में।
हो सकता है, बहुत संभावना इसकी भी बनती है। तो Shivraj Singh Chouhan के साथ में ये दिक्कत है क्योंकि वो narendra modi के कद के एकमात्र नेता बीजेपी में उस तरीके से हैं कि जिनका प्रशासनिक अनुभव इतना लंबा रहा है, 15 साल का, एक स्टेट, एक पूरा सूबा उन्होंने लंबे समय तक संभाला है। फिर 2013 में जब narendra modi प्रधानमंत्री पद के लिए घोषित किए जा रहे थे तो सबसे पहले आडवाणी अपना नाम पुश कर रहे थे।
आडवाणी के।
जब उनको उम्र के लिहाज से उनको बोला गया कि आपकी उम्र बहुत हो गई है, आप 90 के तकरीबन हो गए, तो आप साइड हटिए, अब युवा नेतृत्व आना चाहिए। तो Shivraj Singh Chouhan उस समय आडवाणी खेमे के सिपह सालार हुआ करते थे और उनका तर्क बहुत दिया गया narendra modi के बरबक्स कि अगर ये 3 चुनाव जीते हैं तो वो दो जीत चुके थे, क्योंकि दिसंबर 2013 में चुनाव होना था और सितंबर के लगभग 2013 के लगभग narendra modi की उम्मीदवारी को तय कर दिया गया था, सील कर दिया गया था।
ये भी जीते हैं, दो तो ये भी जीत गए।
तो उस दौरान शिवराज सिंह के पक्ष में ये बात जा रही। दूसरा, ये भी ओबीसी लीडर है narendra modi की तरह, ओबीसी का एक जो बड़ा वोट बैंक है भारत में
और फिर वो हिंदी हार्टलैंड से आते हैं क्योंकि मोदी गुजरात से आते हैं।
से आते हैं और हिंदी आर्टलैंड से आते हैं, तो तीनों चीज़ें जो हैं उनके पक्ष में जा रही थी। तो narendra modi को उस समय इनकी वजह से बहुत ज़्यादा प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ा था। फिर इसी दौरान हुई थी 2013 सितंबर में एक भोपाल में रैली हुई थी narendra modi की। उस समय तक आडवाणी साइड लगा दिए गए थे, उनकी प्रधानमंत्री पद की उम्मीदवारी जो है narendra modi की तय हो गई थी।
अच्छा।
उस दौरान Shivraj Singh Chouhan जो है उन्होंने मंच पे आडवाणी को जगह दी और इसके अलावा आडवाणी गांधीनगर सीट जो गुजरात की सीट है वहाँ से लड़ते आ रहे थे।
जहाँ से लड़ते आ रहे हो
तो ऐसा कहा गया कि narendra modi के साथ टसल की वजह से शायद वो सीट वहाँ पे उनके हारने का खतरा भी पैदा हो सकता है।
और वो भोपाल से लड़ रहे हैं।
तो उस समय शिवराज सिंह ने भरे मन से ये कह दिया था कि आडवाणी जी अगर चाहें तो भोपाल से भी चुनाव लड़ सकते हैं। तो ये एक तरीके से देखा गया कि जो खेमेबंदी थी, लेकिन 2014 में जिस मैंडेट के साथ में narendra modi आए, उस मैंडेट के आने के साथ ही तमाम जो आडवाणी खेमे के जो लोग थे उन्होंने सरेंडर कर दिया या चुप हो गए, शांत हो गए, मतलब एक कदम पीछे खींच लिया narendra modi पे हमले के लिए। तो वैसी स्थिति में Shivraj Singh Chouhan भी शांत हो गए।
हाँ, और एक बात यह भी है कि जब मोदी की सरकार बनी तो शिवराज सिंह को केंद्र में आने के लिए कहा गया, जैसे गोवा से मनोहर पर्रिकर को ले आए थे तो इनको कृषि मंत्री बनाने की बात उठी,
और ऐसा ही, हाँ हाँ, तो उस समय भी narendra modi की तरफ से कोशिश की गई थी कि Shivraj Singh Chouhan को अगर हम लोग केंद्र में ले आते हैं तो मध्य प्रदेश जैसा बड़ा सूबा है, वहाँ पे हमको अपने मन का जो लीडरशिप है, अपने तरीके की जो लीडरशिप है, अपने लोग हैं, उनको खड़ा करने में, बढ़ाने में सहूलियत होगी।
मदद मिले।
लेकिन Shivraj Singh Chouhan क्योंकि उस समय एमएलए का सपोर्ट इनके साथ में था, तो विनम्रता से उन्होंने ये ऑफर टुकरा दिया था। तो अभी जो पिछले 4.5 साल में Shivraj Singh Chouhan और narendra modi अमित शाह की जो जोड़ी है, उसके बीच का जो रिश्ता है वो एक तरीके से तनावपूर्ण शांति का था। ना इधर से कुछ पहलकदमी हो रही थी, ना उधर से कुछ पहलकदमी हो रही थी। तो 2014 में जो narendra modi अमित शाह नहीं कर पाए, Shivraj Singh Chouhan को केंद्र में लाने का जो फैसला था वो नहीं ले पाए किन्हीं राजनीतिक कारणों की वजह से, वो अब मुमकिन कर दिया और अब जो है Shivraj Singh Chouhan को केंद्रीय उसमें संगठन में ले लिया गया है।
वो इस हार ने उनको मौका ले लिया गया है।
और इसकी वजह से आप ये समझिए कि मध्य प्रदेश में एक बड़ा जो खेमा है, वहाँ पे अमित शाह के बृहद हर्ष से या अमित शाह के आशीर्वाद से kailash vijayvargiya शिवराज विरोधी खेमा चलाते आए हैं, है ना।
हाँ हाँ हाँ।
और वो खेमा अब धीरे धीरे मध्य प्रदेश में
मेरी दिलचस्पी इसमें भी है कि kailash vijayvargiya के बारे में कहा गया कि kailash vijayvargiya अपना सब कुछ राजपाट छोड़ छाड़ के एकदम, क्योंकि इंदौर में तो उनका बहुत बड़ा मतलब अपना रसूख है, वो मंत्री भी थे और सब छोड़ छाड़ के वहाँ से आ गए, दिल्ली में महासचिव बन गए और यहाँ महासचिव रहते हुए भी उनकी बात मतलब वो मीडिया में छाए ही रहते हैं आए दिन बयानों को लेकर या अपनी सक्रियता को लेकर। तो इस चुनाव में भी उन्होंने इंदौर से अपने बेटे आकाश विजयवर्गीय को लड़ा दिया। तो इस बात ये, और उन्होंने खुद कहा कि मैं अब तो मध्य प्रदेश वापस नहीं जा रहा हूँ अब। तो मेरी दिलचस्पी यहाँ पर भी है, ये जो टसल वहाँ मध्य प्रदेश का टसल था उसी को अवॉइड करने के लिए kailash vijayvargiya को दिल्ली लाया गया, मध्य प्रदेश में Shivraj Singh Chouhan को दे दिया गया। वापस दोनों दिल्ली में आ रहे हैं। kailash vijayvargiya को भी इसी संगठन में आगे बढ़ना है। Shivraj Singh Chouhan चूंकि पहले से राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बन रहे तो वो बढ़े हुए नेता हैं। फिर वो टसल मतलब दिल्ली में भी एक तरह से सामने आना।
नहीं, आप ये समझिए कि जिन इन लोगों को जो तीनों मुख्यमंत्री हैं, इनको जो पद दिया गया है उपाध्यक्ष वाला, वो पद सेरेमोनियल पद है, उसका बहुत सक्रियता या संगठन के जो स्ट्रक्चर है उसमें बहुत रसूख वाला पद ये नहीं है।
हम्म
ये मतलब वो है कि सेरेमोनियल है कि भाई अध्यक्ष से जस्ट नीचे की पोस्ट है, लेकिन जो रसूख महासचिव का होता है वो दरअसल संगठन के भीतर उपाध्यक्ष का होता नहीं है।
हम्म जी।
आप ये इसको बहुत गौर से समझिए। और दूसरी चीज़ ये है कि kailash vijayvargiya के जरिए मध्य प्रदेश में अभी तक सीधा हस्तक्षेप, अमित शाह का जो भी हस्तक्षेप होता था उसके लिए kailash vijayvargiya जो है वो वहाँ पे उनका जरिया बनते थे, औजार बनते थे। अब ये माना जा रहा है कि जब भविष्य में अगर मध्य प्रदेश में कोई तख्ता पलट होता है तो उसके लिए तैयार किया जा रहा है कि वहाँ पहले बीजेपी के भीतर सिंहासन खाली हो ताकि किसी और लीडरशिप को खड़ा किया जा सके।
अच्छा, शिवराज सिंह की जगह खाली हो कम से कम।
Shivraj Singh की तो जगह खाली हो, मतलब उनके जूते तो खाली हों तो कोई आके पहनेगा। तो इस तरीके की बातें जो हैं वो हमको अभी राजनीति की जो कयासबाजी है, जो चर्चाएं हैं, उनमें सुनने को मिलती हैं। तो ये जो 2014 के बीच से जो टसल जो इनका 2013 से ही जो narendra modi के साथ, अमित शाह के साथ रहा है, वो एक तरीके से निर्णायक परिणति पे पहुंचा है। अभी वो वहाँ पे हैं, कहने को वो दिल्ली आ गए हैं, लेकिन वो दिल्ली आने के बावजूद मध्य प्रदेश कितना छोड़ पाते हैं आने वाले समय में, ये भी देखने वाली बात है।
ये देखना हो।
और ये तीनों नेताओं के साथ में लागू होता है।
देखिए इतना बड़ा दिलचस्प होता है नहीं, मतलब जितनी बात कर रहे हैं उतनी बात करते जाने का मन कर रहा है। हम हालांकि बहुत लंबा चले गए मध्य प्रदेश में, अब अगले पे चलते हैं। अगला भी कम दिलचस्प नहीं है, आपका राज्य है राजस्थान, Vasundhara Raje महारानी। हमेशा से कहा गया कि Vasundhara Raje केंद्र की सुनती वनती नहीं है, ना मोदी को सुनती है ज़्यादा, ना अमित शाह की सुनती है, मतलब उनके लिए सिरदर्द बना रहता है, ऐसा बीजेपी इंसाइडर्स लगातार मानते रहे हैं। अब रानी को भी लेकर के आ रहे हैं दिल्ली की रिंग में।
ये सच में बड़ा दिलचस्प है। आप ये समझने की कोशिश करिए कि Vasundhara Raje के साथ में बगावत का एक लंबा इतिहास है। 2008-9 में जब 8 का चुनाव वो हारी थी, उसके बाद भी उनके ऊपर ऐसा ही हमला हुआ था आला कमान की तरफ से।
हाँ
और 2009 में उन्होंने उस समय तत्कालीन अध्यक्ष हुआ करते थे राजनाथ सिंह, और उनको घुटने टिकवा दिए थे, जिसको कहते हैं कि सच में घुटने टिकवा देना, वैसी स्थिति उन्होंने पैदा कर दी थी।
हाँ।
जितने उस समय एमएलए थे राजस्थान में, उनसे आधे से ज़्यादा एमएलए वो लेके दिल्ली आ गई थी, चढ़ बैठी थी दिल्ली पे राजनाथ सिंह के पास में कि अगर आप मेरे को हटाते हैं वहाँ पे नेता प्रतिपक्ष की कुर्सी से, तो ये एमएलए जो है सारे त्यागपत्र दे देंगे पार्टी से, और जब मैं ही नहीं रहूंगी तो राजस्थान में पार्टी नहीं रहेगी।
तो पार्टी किसके पक्ष में थी तब राजस्थान में?
उनका उस समय पार्टी राजस्थान में सत्ता परिवर्तन करवाना चाहती।
अच्छा
ओम प्रकाश माथुर उस समय राजस्थान में प्रदेशाध्यक्ष हुआ करते थे बीजेपी के, और दिनेश चंद्र करके एक संगठन मंत्री हुआ करते थे बीजेपी के।
अच्छा। हाँ।
और नजीर, वो जैसे विनय सहस्त्रबुद्धे ने पहले इस्तीफा दिया, वैसे ही नजीर पेश करने के लिए ओम प्रकाश माथुर ने भी और दिनेश चंद्र दोनों ने इस्तीफा दिया था, लेकिन इन्होंने नेता प्रतिपक्ष के पद से इस्तीफा नहीं दिया, उस पर बनी रही और डटी रही।
इस्तीफा दिया। अच्छा।
आखिरकार नितिन गडकरी के कार्यकाल में मसला सुलझा अरुण जेटली के हस्तक्षेप के बाद में। तो जो बाकी के 2 साल बचे हुए थे, ये मसला सुलझाने में केंद्रीय आला कमान को 3 साल का वक्त लग गया, और जो आखिर के 2 साल बचे हुए थे उस दौरान बीजेपी की आला कमान की हिम्मत नहीं हुई कि वो किसी आदमी को नेता प्रतिपक्ष की कुर्सी दे दें सूबे में, या इसका मतलब ये था कि Vasundhara Raje के बरबक्स किसी को खड़ा कर दें वहां पे लीडर के तौर पे।
अच्छा। हम्म।
और यही स्थिति अभी भी है। लोग बताते हैं कि उससे पहले मैं आपको एक और अभी का दिलचस्प वाकया जो हुआ था राजस्थान में, जो अध्यक्ष पद का जो चुनाव था, कि राजस्थान में अध्यक्ष जो 3 अध्यक्ष इन तीनों सूबों में बदले गए थे, तो उस समय राजस्थान में अध्यक्ष हुआ करते थे अशोक परनामी, और अशोक परनामी के इस्तीफे के लगभग 2 महीने लग गए नए अध्यक्ष चुनने में।
हम्म। अशोक परनामी, हाँ।
और उस दौरान वसुंधरा के 6 दौरे हुए दिल्ली के, और लगातार ये टसल जो है अमित शाह के साथ में उनका चलता रहा।
हम्म। जी।
और उसके बाद में जो अध्यक्ष बनाए गए मदन लाल सैनी, वो इतने लो प्रोफाइल हैं कि वो किसी तरीके से Vasundhara Raje को चैलेंज करने की कंडीशन में नहीं है, ना जातिगत समीकरण के तौर पर भी और ना नेता के तौर पर भी, क्योंकि 2008 में वो उदयपुर वाटी से चुनाव लड़े थे और चुनाव हार चुके थे वो।
तो विधानसभा चुनाव भी नहीं जीता था वो, केंद्र के मतलब संघ के कर्मठ कार्यकर्ता थे, इसलिए वजह से उनको राज्यसभा भेजा गया। लेकिन वो मास लीडर नहीं थे कि वो वसुंधरा की छवि को किसी तरीके से चैलेंज कर पाए। तो मदन लाल सैनी
ये जो वो राजनाथ के दौर में घुटने टिकाने वाली बात की थी, वो अमित शाह के दौर में घुटने टिकाने वाली बात लगभग लगभग ये थी, क्योंकि ना वो गजेंद्र सिंह शेखावत को बना पाए, ना वो वित्त राज्य मंत्री अभी जो है अर्जुन राम मेघवाल उनको भी ना बना पाए, और अल्टीमेटली मदन लाल सैनी को बनाना
उनको नहीं बना पाए। हाँ, ऐसा आदमी चुनना पड़ा वसुंधरा के दबाव में अंततः कि जिसका कोई राजनीतिक तौर पे बहुत रसूख ना हो, मास बेस जिसको हम लोग बोलते हैं, जनाधार, बहुत जनाधार वाले नेता नहीं थे कि किसी भी तरीके से वो Vasundhara Raje को चैलेंज कर पाते।
ना हो।
दूसरी बात, तो अमित शाह के साथ भी उनका ये टसल हुआ। तो दो राष्ट्रीय अध्यक्षों को उन्होंने पिछले 10 साल के अंदर धूल चटाई है एक तरीके से राजनीतिक तौर पे। और आप ये समझने की कोशिश करिए कि इस बार भी चुनाव के दौरान टिकट वितरण में भी Vasundhara Raje ने इसी तरीके से अपना हमलावर रुख अख्तियार किया हुआ रखा। और अभी भी राजस्थान में जो 76-77 MLA BJP के जीत के आए हैं, उसमें से 45 के तकरीबन MLA ऐसा बताया जाता है कि Vasundhara Raje के खेमे के हैं, उनके समर्थक हैं।
जी।
तो जो नंबर गेम है, जो दो बार इन्होंने दिल्ली में परेड करवाई है अपने साथ MLA की, वो हमको आने वाले समय में फिर दिखाई दे सकती है।
अच्छा, राजस्थान में नेता विपक्ष कौन, नेता प्रतिपक्ष कौन
यही तो सबसे महत्वपूर्ण नुक्ता है। अभी तक वहां पे नेता प्रतिपक्ष चुना ही नहीं है, चुना ही नहीं गया है।
बना ही नहीं। अच्छा,
ये भी आप इसको समझिए कि Vasundhara Raje किस तरीके से आला कमान के साथ में टक्कर लेकर बैठी हुई हैं। अभी हुआ ये था कि पिछले सप्ताह में Vasundhara Raje का दिल्ली दौरा हुआ, जिसके दौरान वो नितिन गडकरी, केंद्र राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह, रामलाल जो मतलब राष्ट्रीय महासचिव हैं उनसे, और ऐसे अरुण जेटली, ऐसे तमाम नेताओं से जो मतलब आडवाणी खेमे में किसी दौरान उनके साथ में रहे या अमित शाह से वो मिल के गई थी।
संगठन महासचिव।
तो इस दौरान उनको फॉर्मूला दिया गया कि आप ऐसा करिए कि झालावाड़ से, जहां से वो 5 बार सांसदी का चुनाव जीत चुकी हैं, उसी सीट से आप चुनाव लड़ जाइए और आप केंद्र की सियासत में आ जाइए। उनका ये कहना था कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगी, वो केंद्र की सियासत में या केंद्र के संगठन में आने को तैयार हैं, लेकिन वो राजस्थान छोड़ेंगे नहीं। झालावाड़ की सीट से पिछले 2 टर्म से उनके बेटे दुष्यंत सिंह जो हैं वो MP हैं, तो एक तरीके से वो उनका व्यक्तिगत लॉस भी है, उनका बेटे को उनके लिए सीट खाली करनी पड़ेगी, तो ये पारिवारिक लॉस भी है उनके लिए। और दूसरी चीज, अगर वो राजस्थान छोड़ देती हैं तो उनका कमबैक करना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि 2008 से 13 के बीच में राजस्थान में कोई ऐसा चेहरा केंद्र की तरफ से खड़ा कर पाने में उनको बड़ी दिक्कत हुई थी। इस बार गजेंद्र सिंह शेखावत उनके स्पष्ट विकल्प हैं, जो कि खुद उन्हीं की तरह राजपूत बिरादरी से आते हैं या राजपूत वोट उनके पीछे लामबंद है। तो ऐसी स्थिति में इस बार वसुंधरा के सामने भी चैलेंज ज़्यादा है और वसुंधरा भी बहुत ज़्यादा अड़ियल तरीके से चैनल को निपटने में दिखाई दे रही हैं। तो ये सारा का सारा मामला राजस्थान में चल रहा है और उन्होंने स्पष्ट मना कर दिया कि वो राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बन भी गई तो वो चुनाव नहीं लड़ेंगी, और ये घोषणा जो जानकार बता रहे हैं कि उनकी सहमति के बिना कर दी गई है। तो हो सकता है कि बीजेपी में लोकसभा चुनाव से पहले भी छिटपुट छिटपुट हमको बगावत या टसल अभी आने वाले समय में देखने को मिले, क्योंकि अभी तक बीजेपी में ये मामला राजस्थान वाला सुलझा नहीं है।
ये अच्छा रहेगा, मतलब हमको खबरें मिलती रहेंगी। 2014 जब narendra modi चुनाव जीते तो मुझे याद है उस वक्त के मेरे एक संपादक थे, तो खबर आई कि उमा भारती मंत्री बन रही हैं, तो उन्होंने कहा ये बहुत अच्छा है, उमा भारती मंत्री बनेंगी तो कुछ कुछ बोलती रहेंगी और हमको खबरें मिलती रहेंगी। ऐसा Vasundhara Raje केंद्र में आती रहेंगी तो टस ट ट।
नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं। Vasundhara Raje का मोडस ऑपरेंडी बिल्कुल अलग, वो प्रेस से एक सुरक्षित दूरी बना के चलती हैं।
मैं खबरों के लिहाज से कह रहा था,
हाँ, और ये तो मतलब बहुत ही कोई इनसाइडर हो या जिसके पास में सूचना का एक प्रॉपर स्रोत हो तो उसी को पता है। आप अखबारबाजी में आप देखिए वो कहीं पे भी नहीं हो खबर। वसुंधरा का दौरा हो गया, वसुंधरा आके चली गई, वसुंधरा 2 दिन संसद में बैठी रही, वसुंधरा तमाम नेताओं से मिलती रही, और इन सारे बीच में जो ये पूरा का पूरा जो गुणा गणित चल रहा था सियासी तौर पर कि अमित शाह की तरफ से ये ऑफर किया गया, उन्होंने ये डिनाई कर दिया, ये मान लिया, और इस तरीके से तो वो सारी की सारी चीज़ें वो जो है वो प्रेस में बहुत कोशिश करती हैं कि ना लीक हो। मतलब उनकी छवि जो है वो ऐसी है कि वो प्रेस के साथ में बहुत फ्रेंडली नहीं है या बहुत सेलेक्टिव लोगों के साथ में ही वो बातचीत करने में कंफर्टेबल है।
बात करती हैं और एलीट प्रेस से बात करती हैं ज़्यादातर, ऐसा भी उनके बारे में कहते हैं। कैमरे के पीछे खड़े विभव बार बार इशारा कर रहे हैं कि हम लंबा खींच रहे हैं तो हमको थोड़ा जल्दी निपटाना है। हम अगले बड़े नाम की तरफ आते हैं, उनका नाम है Raman Singh. डॉक्टर साहब, प्रोफाइल थोड़ा लो ही रहा और केंद्रीय राजनीति में भी इतना ज़्यादा सक्रिय रहे नहीं। अटल बिहारी वाजपेयी के दौर में शायद मंत्री थे, लेकिन फिर भी मतलब केंद्र में इतना बड़ा नाम वो नहीं थे, लेकिन छत्तीसगढ़ के निर्विवाद नेता उनको माना जाता था बीजेपी का। अब उनको भी लेकर के आ रहे हैं केंद्र की राजनीति में, तो Raman Singh का केंद्र में आना मतलब इसका क्या मतलब है, कि इसके क्या मायने हैं?
Raman Singh, पहली चीज़ तो उनको अमित शाह या narendra modi के साथ में उनकी वैसी टसल नहीं थी जैसी Shivraj Singh Chouhan और Vasundhara Raje की रही है इतिहास में। और उनके साथ में आप ये समझिए कि Raman Singh को इसलिए बुलाया गया ताकि एग्जाम्पल सेट हो सके कि दो को बुला रहे हैं तो तीसरे को भी बुला लिया जाए, पहली चीज।
तीसरे को भी बुलाना, हाँ।
दूसरी चीज, वहां पे बीजेपी के संगठन में, सूबे की जो बीजेपी है उसमें Raman Singh के खिलाफ बहुत भयंकर माहौल है।
अच्छा,
इस किस्म का माहौल आप ये समझिए कि वहां पे 90 में से 15 सीटें बीजेपी के पास में है सदन में, और नेता प्रतिपक्ष का जब चुनाव था तो उसमें से 12 एमएलए जो हैं उन्होंने Raman Singh को नेता प्रतिपक्ष मानने से इनकार कर दिया।
मना कर दिया। अच्छा,
तो इतना भयंकर माहौल उनके खिलाफ है। और 15 साल Raman Singh क्योंकि सत्ता में थे तो Raman Singh के विरोधी जो है वो पहली चीज तो छितराए हुए थे और दूसरी चीज सत्ता के डर से वो कुछ बोल नहीं रहे। अब जैसे ही बख्तर खोल के Raman Singh जो है वो मैदान में आए हैं तो चारों तरफ से उनके ऊपर हमले बढ़ गए हैं। सरोज पांडे एक हैं, उसके अलावा प्रेम प्रकाश पांडे हैं, उसके अलावा ब्रजमोहन अग्रवाल हैं, जो इस पूरे के पूरे 12 एमएलए के जो ये पूरा का पूरा विरोधी खेमा है Raman Singh के, उसके नेता हैं।
नेता है उसके
और तो ये सारे के सारे जो रमन विरोधी जो लोग हैं वो एक तरीके से सूबे में उनके साथ एक हो गए हैं और Raman Singh को अब बड़ी चुनौती का सामना करना पड़ रहा है। इसका दूसरी चीज़ ये हुई कि जब छत्तीसगढ़ में नेता प्रतिपक्ष का चुनाव होना था तो बृजमोहन अग्रवाल चाह रहे थे कि उनको बना दिया जाए, क्योंकि एमएलए जो हैं ज़्यादातर एमएलए उनके साथ में थे। Raman Singh पहले खुद चाह रहे थे कि उनको नेता प्रतिपक्ष बना दिया जाए, लेकिन जब उनकी बात नहीं बनी, 12 एमएलए उनके विरोध में खड़े हो गए 15 में से, तो उन्होंने धर्मलाल कौशिक जो हैं उनको अपने जो उनके आदमी थे उनको आगे बढ़ाया और उनको नेता प्रतिपक्ष बनाया गया फिलहाल छत्तीसगढ़ में। तो इसका विरोध करने के लिए अभी पूरक बजट जो होता है, जब सरकारें वापस बनती हैं क्योंकि बजट पेश नहीं, तो जो पूरक बजट जो होता है उस पर राष्ट्रपति राज्यपाल महोदय का जो अभिभाषण था उसके ऊपर सामान्य तौर पे विपक्ष के लोग बोलते हैं, कुछ टिप्पणी करते हैं कि उन्हें कैसा लगा कैसा नहीं लगा, क्योंकि राज्यपाल का जो अभिभाषण होता है वो एक तरीके से ब्लूप्रिंट होता है सरकार का, विजन डॉक्यूमेंट होता है कि सरकार आने वाले समय में करना क्या चाह रही।
क्या करेगी?
तो उसमें धर्मलाल कौशिक और डॉक्टर Raman Singh दो ही ऐसे लोग थे जो बोले। उसके अलावा कोई भी विधायक जो है कांग्रेस बीजेपी का वो बोलने के लिए तैयार नहीं हुआ। वो लोग आला कमान को संदेश देना चाह रहे थे कि हम किसी भी सूरत में Raman Singh के नेतृत्व को मानने के लिए तैयार नहीं है। तो ये ऐसे में पार्टी ये देख रही है कि Raman Singh अगर सूबे में रहे तो वहाँ टसल जो है और बढ़ जाएंगे, तो ऐसी स्थिति में उन्हें केंद्र में बुला लिया गया है कि ताकि सूबे में टसल जो है बीजेपी में लोकसभा चुनाव से पहले खड़े ना हों।
जी।
तो ऐसी स्थिति वहाँ पे छत्तीसगढ़ में बढ़ रही।